रात का समय था, बहुत ही अंधेरा था। एक झोपड़ी थी, अकेले में तन्हाई में। उस झोपड़ी के अंदर एक छोटा सा दिया उज्ज्वलित था, जिससे उस झोपड़ी के अंदर हल्की हल्की रोशनी थी। रोशनी इतनी नहीं थी कि कोई इंसान आसानी से देख पाए, पर फिर भी रोशनी तो रोशनी दिखाई तो दे ही रहा था। कम से कम कोई सांप हो, जहरीला जीव हो, तो किसी इंसान का ध्यान उस पर चले जाएगा, उससे बच जाएगा। या कोई बर्तन ढूंढना हो तो मिल जाएगा, कोई वस्तु ढूंढनी हो झोपड़ी में, किसी कोने में, किसी जगह पर तो मिल जाएगी, दिख जाएगी, समझ आ जाएगी। और सबसे जरूरी, बिल्कुल अंधेरा नहीं था, जीवन का एहसास हो सकता था, देखने का एहसास हो सकता था। एक यात्री ने रात के लिए उस झोपड़ी में शरण ली थी। बहुत दूर से यात्रा करता हुआ आ रहा था, थका हुआ था। उसको वो हल्की रोशनी बहुत चुभ रही थी, बहुत बुरा लग रहा था कि तेज रोशनी क्यों नहीं है। कोई मशाल होती या लालटेन होती तो ज्यादा रोशनी होती, मैं अच्छे से देख पाता। पूरा दिन का थका हुआ हूं, कुछ समय अच्छे से बिता पाता। वो दिया निरंतर उसको चिड़चिड़ाहट दे रहा था, परेशान कर रहा था कि ये हल्का सा दिया जल रहा है, क्या कर पा रहा है। उसने उस झोपड़ी में बहुत ढूंढा, पर कोई भी ऐसी वस्तु, ऐसी चीज नहीं मिल पाई जिससे रोशनी बढ़ पाए। थोड़ी देर बाद गुस्सा होके, चिड़चिड़ा होकर उसने उस दिए को बुझा दिया कि इतनी रोशनी भी क्यों रहे, इससे भी क्या भला हो जाएगा मेरा। उस रोशनी के बुझते ही उस झोपड़ी में एक डरावना सा अंधेरा हो गया, सब कुछ दिखना बंद हो गया। रात तो पहले ही थी, सुनसान नियत और डर और बढ़ गया। पूरी रात वो यात्री जगा रहा। एक एक क्षण उसने खुद को कोसा कि मैंने वो दिया क्यों बुझाया गुस्से में आकर, चिड़चिड़ा होकर। हर एक क्षण उसे डर लगा रहा कोई सांप ना आ जाए, कोई बिच्छू ना आ जाए। उस छोटे से दिए की रोशनी की कीमत उसको तभी पता चली जब उसने वो बुझा दिया। और अब वो इतना भी नहीं देख पा रहा था कि दोबारा उसको जलाने का जरिया ढूंढ पाए। दोस्तों, ये छोटी सी कहानी आपके लिए एक बहुत बड़ी सीख है। वो जो छोटा सा दिया उस झोपड़ी में जल रहा था, जो पर्याप्त रोशनी नहीं दे रहा था, बहुत हल्की सी रोशनी दे रहा था, वो आज के दुख भरे डिप्रेशन के समय में जब आप बिल्कुल टूटे हुए हो, आपके शरीर के अंदर की ऊर्जा है, दिमाग के अंदर की सोचने समझने की शक्ति है, ये शक्ति आज कम लग रही है, इसकी कीमत का एहसास नहीं हो रहा, आप इससे चिढ़ रहे हो, इसका कोई फायदा नहीं दिख रहा, इसका इस्तेमाल नहीं कर रहे, लेकिन ये शक्ति पर्याप्त है मुश्किल से मुश्किल समय में निकलने के लिए, जीवन का गुजारा करने के लिए, जीवन को जीने के लिए, जीवन को बनाए रखने के लिए, बहुत बुरे समय से अच्छे समय पर जाने के लिए। जीवन आज अंधेरी रात है तो ये दिया कम से कम इस रात को बिता देगा, ये रात बीत जाएगी। जीवन चाहे कितनी भिन्न भिन्न परिस्थितियां लाकर दे, संघर्ष लाकर दे, इस ऊर्जा के साथ, इस प्राण शक्ति के साथ, इस मन और इस शरीर के साथ आप उनका सामना करके आगे बढ़ सकते हो। इसकी कीमत को कम मत आंको क्योंकि ये कम दिख रहा है, क्योंकि अगर ये बुझ गया, शरीर ही खराब हो गया, रुक गया, या मन बिल्कुल भ्रष्ट हो गया डिप्रेशन में, अवसाद में, तो पूर्ण तरीके से अंधेरा छा जाएगा, जीवन खत्म हो जाएगा। तो जीवन को जीने के लिए पूर्ण शक्ति नहीं चाहिए, पूर्ण जोश नहीं चाहिए, जितनी ऊर्जा आपके अंदर है, शक्ति आपके अंदर है, वो भी पर्याप्त है।
तो पहले सरवाइव करना है, फिर थ्राइव करना है, पहले खुद को बचाना है, खुद की रक्षा करनी है, जीवन में बने रहना है, तभी आगे बढ़ पाओगे, गुजारा कर पाओगे, संघर्ष कर पाओगे, हल निकाल पाओगे। इस दिए को बुझाओ मत, ना बुझने दो, इसका ख्याल रखो। इस रात को कैसे भी करके काट लो, बिता दो। जब रात हुई है तो सुबह भी होगी और सुबह हुई है तो रात भी होगी। जीवन ऐसे ही चलता है, बदलता रहता है, मौसम बदलते हैं, दिन बदलते हैं, कोई भी समय एक साथ नहीं रहता। कितनी ही बड़ी समस्या हो वो धीरे धीरे ढल जाती है, बीत जाती है। लेकिन उसके लिए शरीर में स्वास्थ्य होना, कर्म करने की शक्ति होना, मन में समझदारी थोड़ी सी कायम होना बहुत जरूरी है दोस्तों। बहुत छोटी सी वीडियो बनाई है पर बहुत अहम संदेश है उन लोगों के लिए जिनका बहुत बुरा समय चल रहा है। जीने से मन उठ गया है, बिस्तर से उठने से मन उठ गया है, इतने गम में है, इतने दुख में है, तो बिस्तर से उठो, जागो, शक्ति का इस्तेमाल करो, कर्म करने की शक्ति का एहसास करो, अपने लिए कुछ करो, अपने आप को बनाए रखो, ऊर्जा को बनाए रखो, शरीर को बनाए रखो, बुद्धि को बनाए रखो। इतना संघर्ष अपने लिए करो, बाकी सब काम ये शरीर और बुद्धि मिलकर आपके लिए कर देंगे और समय कर देगा बाकी बचा हुआ। बड़े से बड़े जख्म को समय भर देगा, बुरे से बुरी परिस्थिति को समय बदल देगा। Thank you and all the best.